Understanding footage, इससे मेरा ये मतलब है कि आप जो शॉट्स होते हैं, जो footage है आपके पास, उनकी टाइप्स को आप जान सकें। शायद आपको ये फीलिंग आती हो कि ये तो एक कैमरा पर्सन का काम है, क्योंकि उसने उसको रिकॉर्ड करना है, उसने उसको फिल्म करना है, या मे बी डायरेक्टर जो है जो उसको इंस्ट्रक्ट कर रहा होता है, जो उसको बता डायरेक्ट कर रहा होता है कि आपने ये शॉट लेना है, इसके बाद ये शॉट लेना है, ये उनका काम है। तो as an editor क्या ज़रूरत है इसकी कि आपको भी ये शॉट टाइप्स पता हो? तो इसका मेरा जवाब ये है कि ये बिल्कुल एक एडिटर को बहुत ज़रूरी है कि उसको भी पता हो कि एग्जैक्ट शॉट टाइप क्या है, क्योंकि अगर हम एक प्रॉपर फिल्म या ब्रॉडकास्ट एनवायरनमेंट में बात करें प्रोफेशनली, तो वहाँ पर ये टर्मिनोलॉजीज़ यूज़ होती हैं और इन्हीं की बेस पे आपका पेपर वर्क, आपका शॉर्ट टाइप्स के थ्रू या आपके जिस तरह से भी आपकी कम्युनिकेशन होती है डायरेक्टर की आपसे या असिस्टेंट डायरेक्टर की आपसे, तो वो इन्हीं टर्म्स में होती है। मिसाल के तौर पे एक कैमरा पर्सन ने अगर एक मीडियम शॉट फिल्म किया हुआ हो और आपको मीडियम शॉट का अगर एग्जैक्टली ना पता हो और आपके पास डिफरेंट वेरिएशंस मौजूद हों, तो आपके लिए वो ज़रा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको एग्जैक्टली उन शॉट टाइप्स का पता हो। शॉट टाइप्स की हमने बात की, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि शॉट होता क्या है। आप में से अक्सर ने कभी कोई लाइव मैच या कोई लाइव कॉन्सर्ट या कोई भी शो अटेंड किया होगा, तो उसमें बेसिकली क्या होता है कि अगर हम सिर्फ एक live cricket match की बात करें तो इस वक्त हमारे पास क्रिकेट मैच में 20 प्लस 25, 28 जितना भी आप ऐड कर लें तो इतने कैमरास लगे होते हैं और उन सब की रिकॉर्डिंग मिक्सचर होके बेसिकली एडिट होके आपके पास स्क्रीन पे आ रही होती है। लेकिन अगर आप उसको लाइव देख रहे हैं तो आप तो एक जगह पे बैठे हैं, आपका एक point of view है, आपका एक ही फ्रेम है जिसमें आपको वो नज़र आ रहा है, तो वहाँ पर बैठ के आप उस सारे एम्बियंस, उस सारे इन्वायरमेंट को तो एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन जो आप अपनी स्क्रीन पे डिटेल में देखते हैं वो आप वहाँ पर बैठ के उसको वो फील नहीं कर सकते। अब वो क्या देखते हैं आप स्क्रीन पे, तो आपके पास क्या होता है उस सेम जगह पे जहाँ पर आप मैच देख रहे हैं, डिफरेंट पोजीशंस पर डिफरेंट कैमरास हैं, उनके कैमरा ऑपरेटर्स हैं, और वो हर कैमरा एक different shot type आपको दे रहा है। तो वो जो different camera persons different position पर और different shot types में आपको डिफरेंट वेरिएशन में आपको जो शॉट दे रहे हैं या आपको जो स्क्रीन पे आपके पास इमेजेस आ रही हैं और एडिट होके आप उसको देख रहे हैं, तो वो फर्दर उसमें एक ड्रामा ऐड कर रही है, फर्दर उसमें एक इंटरेस्ट डेवलप हो रहा है और आपको डिटेल नज़र आ रही है। आपको लॉन्ग शॉट में, चलें लॉन्ग शॉट तो एक ज़रा टेक्निकल टर्म है, मैं आपको कहूँ आपका वाइड शॉट कह लें हम इसको फ़िलहाल अभी तक कि वाइड शॉट में आपके पास सारा इस वक्त आपको नज़र आ रहा है, क्लोज़अप में आपको डिटेल नज़र आ रही है, और अब तो इतनी इन्फॉर्मेशन ऐड होती जा रही है कि आपको एक्सट्रीम क्लोज़अप, आपको एक्सप्रेशन, आपको।
over the shoulder, आपको हर तरह के शॉट टाइप्स आपको लाइव इवेंट में देखने को अपनी स्क्रीन्स पे मिलते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि शॉट क्या है। तो ये जो कैमरा पर्सनस आपको डिफरेंट लोकेशंस पे जाके जो इमेजेस, जो फ्रेम बना रहे होते हैं, इनको हम कहते हैं शॉट। और ये डिफरेंट शॉट एडिट होके आपको फाइनल फॉर्म में अपनी स्क्रीन्स पे नज़र आते हैं। तो ये जो शॉट्स होते हैं ये कितने टाइप्स के होते हैं, इनकी क्या-क्या वेरिएशन होती है, इस पे हम नज़र डालते हैं। मेजरली हम इनको दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो हमारे पास basic shots और दूसरा हमारे पास complex shot. Basic shot में आपके पास long shot, medium shot, close up, over the shoulder, two shot, इस तरह के शॉट्स इन्वॉल्व हैं। ये ज़्यादातर स्टैटिक शॉट्स हैं, इनमें मूवमेंट नहीं है, इनमें आपके कैमरे की या आपकी फोकल लेंथ की मूवमेंट नहीं है। और जो complex शॉट हैं उसमें आपकी मूवमेंट इन्वॉल्व है। वो कैमरे की मूवमेंट हो सकती है, वो लेंस की मूवमेंट हो सकती है, वो सब्जेक्ट की मूवमेंट हो सकती है, या इन सब के कम्बिनेशन से भी जाके वो चीज़ बन सकती है। आइए हम एक नज़र डालते हैं basic shots पे। और इन basic shots को समझने से पहले मैं आपको एक टिप भी दे दूं कि आप अगर एडिटर के तौर पे काम करते हैं और आपका प्लान है कि आप ख़ुद चीज़ों को फिल्म भी करें एज एन कैमरा पर्सन, आप ख़ुद उसको रिकॉर्ड करें और ख़ुद बाद में उसको एडिट करें, तो इन शॉट्स को तो आप रट लें, बिल्कुल इसको आप रट लें, क्योंकि ये जो है ये basic आपकी कन्वेंशंस हैं। आप इसको कंपेयर कीजिएगा किसी भी फीचर फिल्म में, किसी भी Hollywood level film में या किसी भी सिनेमा की फिल्म, ब्रॉडकास्ट के किसी भी शो से, तो आपको ये सारी शॉट टाइप्स उसमें नज़र आएंगी। और इसमें आपको एक फ़ायदा ये भी हो सकता है कि कभी आप अगर शूट करने जाएं और आपका स्टोरी बोर्ड उस तरह से प्लान नहीं है, मे बी आप कोई डॉक्यूमेंट्री शूट कर रहे हैं, तो आप अपने सब्जेक्ट को, अपने कैरेक्टर्स को इन डिफरेंट वेरिएशंस में शूट कर सकते हैं। और इसके बाद फिर आप उसको, आपके पास एडिट में पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं, आपके पास ऑप्शन ज़्यादा, आपके पास चॉइसेस ज़्यादा हो जाती हैं। तो ये जो basic shots हैं ये क्या हैं? सबसे पहले हम बात करते हैं लॉन्ग शॉट। और लॉन्ग शॉट में हमारे पास फर्दर जो इसकी वेरिएशन है वो है extreme long shot, वो है हमारे पास very long shot और हमारे पास long shot. Extreme long shot में अगर आप देखें तो इस वक्त जो है आपके पास एक बहुत ही वाइड फ्रेम है। आपके पास आपका सब्जेक्ट, जो आपका कैरेक्टर है, वो भी आपको नज़र आ रहा है और जो उसके इर्द गिर्द इन्वायरमेंट है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है। बहुत ज़्यादा डिटेल इसमें आपको नज़र नहीं आएगी क्योंकि ये बहुत वाइड शॉट है। उसके बाद जो very long shot है वो इसका थोड़ा सा टाइटर वर्जन, आपका जो कैमरा है वो थोड़ा सा और जूम इन हो गया है, इसमें आपका सब्जेक्ट आपको पूरा नज़र आ रहा है, आपका इन्वायरमेंट भी आपको नज़र आ रहा है, लेकिन as compare to extreme long shot ये थोड़ा सा जूम इन ज़्यादा हुआ।
अगर हम सिंपल लॉन्ग शॉट की बात करें तो इसमें जो आपका सब्जेक्ट है वो आपका आपको सर से लेके पाँव तक पूरा नज़र आ रहा है और थोड़ा सा हेडरूम, एक डिसेंट हेडरूम है सर के ऊपर भी और थोड़ा सा पाँव के नीचे भी, तो आपको एक पूरा सब्जेक्ट अपना नज़र आ रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें मीडियम शॉट की, तो मीडियम शॉट में भी आपके पास मीडियम लॉन्ग शॉट है, आपके पास एक मीडियम शॉट है और आपके पास एक मीडियम क्लोजअप है। अगर हम मीडियम लॉन्ग शॉट की बात करें तो इस वक्त जो हमारा सब्जेक्ट है, हमें थोड़ा सा एक डिसेंट हेडरूम है, उसके सर के ऊपर थोड़ी स्पेस है और नीचे घुटनों तक वो उसका शॉट है। थोड़ा सा इन्वायरमेंट भी विजिबल है कि वो किस जगह पर है और मेजर इसका जो पॉइंट है वो ये है कि वो सर से लेके घुटनों तक आपको अपना सब्जेक्ट नज़र आ रहा है। इसके बाद जो सिंपल मीडियम शॉट है उसमें आपको सर से लेके वेस्ट तक, जो आपकी वेस्ट लाइन है, यहाँ तक आपको अपना सब्जेक्ट नज़र आ रहा है। मीडियम क्लोजअप थोड़ा सा इससे ज़्यादा और जूम है और वेस्ट लाइन से थोड़ा सा ऊपर होके आपके पास आपका सब्जेक्ट जो है आपको सर से लेके चेस्ट के थोड़ा नीचे तक नज़र आ रहा है। अब हम बात करते हैं क्लोजअप की। क्लोजअप में आपके पास simple close-up, big close-up, extreme close-up जैसी ऑप्शन मौजूद है। क्लोजअप में आप देख सकते हैं कि आपको अपने सब्जेक्ट का पूरा चेहरा सर से लेके उसकी चिन तक पूरा फ्रेम में नज़र आ रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें बिग क्लोजअप की, तो आप देखें कैमरा आपका और जूम इन हो गया है, टाइट हो गया है और उसका सर जो है फोरहेड तक कट चुका है और चिन उसकी पूरी है उस फ्रेम में। और एक्सट्रीम क्लोजअप, बिल्कुल आंखों का इस वक्त जूम हुआ हुआ है, क्लोजअप है आंखों का, एक्सट्रीम इसलिए इसका नाम दिया गया है। तो ये आंखें भी हो सकती हैं, ये आपकी होंठ भी हो सकते हैं, मे बी नाक हो सकती है, कान हो सकती है, स्पेसिफिक एक जगह कोई फुल एक्सट्रीम हद तक जूम किया हुआ है। हर शॉट का अपना अपना पर्पस है। अब एक्सट्रीम क्लोजअप में आपको अक्सर कभी इंटेंसिटी दिखानी हो, कभी आपने कोई आंखों से किसी ने कोई फिल्म में दिखाया कि उसने इशारा किया है तो मे बी एक्सट्रीम क्लोजअप का शॉट था, या किसी के एक्सप्रेशन, इमोशंस, कोई गुस्सा आ गया है तो आपने आंखों का क्लोजअप उसको दिखा दिया, किसी ने कोई विस्पर किया तो मे बी उसका एक्सट्रीम क्लोजअप है होंठ का, कोई बात सुनाई दी, कान का एक एक्सट्रीम क्लोजअप है। तो हर शॉट, ख्वाह वो लॉन्ग शॉट हो, मीडियम शॉट हो या क्लोजअप हो, हर एक का अपना अपना एक पर्पस होता है। और फिल्म की लैंग्वेज में इसको जब यूज़ करते हैं तो पर्पसली ही यूज़ करते हैं। वेरिएशन एक अपनी जगह, लेकिन एक फिर भी पर्पसली इसको यूज़ किया जाता है ताकि एक आपका नैरेटिव और इंटरेस्ट बिल्ड होता रहे। इसके बाद दो और शॉट हैं जो बेसिक शॉट्स कैटेगरी में फॉल करते हैं, वो है आपके पास टू शॉट और ओवर द शोल्डर शॉट।
टू शॉट जैसे नाम से ही आपको क्लियर है, दो लोग होते हैं इसके अंदर। अगर दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, ख्वाह वो खड़े हुए हैं या बैठे हुए हैं, और दोनों ही आपके एक फ्रेम के अंदर आ रहे हैं बेसिकली, तो आप उसको टू शॉट का नाम देंगे। ओवर द शोल्डर शॉट में आपके पास शोल्डर के पीछे कैमरा रखा होता है और आपका जो सब्जेक्ट है, जो आपका करेक्टर है, दो लोग मतलब अगर आपस में बात कर रहे हैं तो आपको एक का चेहरा नज़र आ रहा है और दूसरे का आपको शोल्डर नज़र आ रहा है, यानी कि थोड़ा सा उसकी बैक साइड और शोल्डर नज़र आ रहा है। और इस तरह से जब आपको सेकंड बंदे का फिल्म करना होता है तो आप अपनी उसी कैमरे को शिफ्ट करते हैं और आप फिर दूसरे के शोल्डर और दूसरा सब्जेक्ट आपको नज़र आना शुरू होता है। ये नॉर्मली आपको दो लोगों की कन्वर्सेशन में ही नज़र आएगा और इससे आपको जस्टिफाई भी हो जाता है कि किससे बात हो रही है, किस एंगल से बात हो रही है और आई लाइन किस तरफ है, और फिल्म मेकिंग में इसका खासा इस्तेमाल किया जाता है। ये थे आपके बेसिक शॉट टाइप्स। मैं अगेन आपसे कहूँगा कि आप इनको प्रैक्टिस करें, आप इनको रिकॉर्ड करें। तो आपके पास मोबाइल फ़ोन वाला कैमरा है या आपके पास कोई डी एस एल आर है, आप इनको रिकॉर्ड करें, आप इनको प्रैक्टिस करें और इनको एक साथ कंपाइल करें। रिगार्डिंग Video Editing मैं आपको ये बताता चलूँ, अक्सर लोग कहते हैं कि एक इसमें आपको अगर लॉन्ग शॉट यूज़ करना है तो मे बी उसके बाद आपको क्लोज़अप लगाना हो या आपको वेरी लॉन्ग यूज़ करना है तो उसके बाद आपको मीडियम पे जाना हो, तो बिल्कुल मैं आपको एक टिप दूंगा कि आप इस तरह का कोई भी फार्मूला अपने जहन में ना बिठाएं, आप सिर्फ उस कंटेंट को समझें। हमने बहुत सारे केसेस में देखा है कि अगर हम एक एग्जांपल इस वक्त ये लें कि आप शुरू में ही सब कुछ एक्सट्रीम लॉन्ग शॉट में या लॉन्ग शॉट में अपना सब्जेक्ट के साथ इन्वायरमेंट भी रिवील कर देते हैं और उसके बाद फिर आप डिफरेंट शॉट्स वेरिएशन में कट करके अपनी स्टोरी बना रहे होते हैं। और हमने कई केसेस में ऐसा भी देखा है कि टोटली रिवर्स शुरू होता है, लाइक मे बी एक्सट्रीम क्लोजअप से आपका सीक्वेंस या आपका सीन शुरू हो, उसके बाद आप डिफरेंट शॉट टाइप्स में गए और एंड में जाके आपने रिवील कर दिया कि आप किस इन्वायरमेंट में बैठे हैं और ओवरऑल आपके इर्द गिर्द क्या है। तो आप इसको बिल्कुल डिफरेंट तरीके से, डिफरेंट अप्रोच से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मेन चीज़ है आपको पर्पसली आप इन शॉट्स को यूज़ करें, कंटेंट वाइज इसको यूज़ करें, सोच समझ के यूज़ करें, जहाँ पर आपको ज़रूरत हो वहाँ पर जाके आप उस शॉट को चेंज करें, तो आपके एडिटिंग में, आपकी स्टोरी टेलिंग में एक बहुत बेहतर फ़र्क होगा। तो ये कुछ हमने बेसिक शॉट्स देखे। अब मैं आपको कुछ बताता हूँ complex shots. आम, नाम ही कॉम्प्लेक्स है तो थोड़ा सा आप समझ सकते हैं कि ये इसको फिल्म करना भी थोड़ा सा ज़रा कॉम्प्लेक्स हो सकता है और मे बी इनको यूज़ करना, अपने एडिट के अंदर फिट इन करना भी थोड़ा सा टेक्निकल हो सकता है, आपको कुछ चीज़ों का ख्याल इसमें रखना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसमें मेरे पास जो है बेसिकली वो लेंस मूवमेंट है। आपका कैमरा एक जगह पर प्लेस है और आपका लेंस जो है बेसिकली उसकी फोकल लेंथ चेंज हो रही है। आम अल्फाज में हम इसको बोलें तो जूम इन हो रही है या मे बी जूम आउट हो रही है। कैमरा आपका एक ही जगह पर फिक्स है, सिर्फ आपकी फोकल लेंथ इसमें चेंज हो रही है।
सेकंड जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स शॉट है वो बेसिकली कैमरा मूवमेंट है। तो उसमें अगर हम इमेजिन कर लें कि कैमरा हमारा एक ट्राइपॉड के ऊपर है और उसको हम मूव कर रहे हैं, मे बी हम उसको टिल्ट कर रहे हैं, हमारा शॉट शुरू हुआ है आसमान से और उसको हम मूव करते करते, टिल्ट करते करते हम उसको ले आए अपने सब्जेक्ट पे जो कि इस वक्त ज़मीन पे खड़ा है। या फिर हमने उसको पैन करना शुरू किया। अक्सर आपने देखा हो कि कैमरा आपका एक जगह पर है और वहाँ से वो पैन होना स्टार्ट हुआ, आपका शॉट पैन होता होता दूसरी जगह पे चला गया है, सेम टाइम एंड स्पेस में रहते हुए। तो इसमें हम कैमरा मूवमेंट इन्वॉल्व हो जाती है, इसमें हम टिल्ट अप टिल्ट डाउन कर सकते हैं, हम इसमें पैन कर सकते हैं राइट टू लेफ़्ट या लेफ़्ट टू राइट में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। एक आपको मैं टिप दे दूं इसमें कि आप जब भी इसको यूज़ करें रूल वाइज आपकी जो मूवमेंट होती है बेसिकली इसकी शॉट की, तो आप स्टैटिक से शुरू होती है और जहाँ पर जाके वो रुकती है तो वहाँ जाके आपका शॉट कंप्लीट होता है। तो आपने उसको मूवमेंट के बीच में बेसिकली नहीं काटना होता, ये रूल के ख़िलाफ़ है। कई केसेस में हमें नज़र आता है कि बीच में कट हो जाता है। मे बी वो तब होता है जब आप कोई मोन्टाज बना रहे हो, मोन्टाज हम आगे डिस्कस ज़रूर करेंगे, या इस तरह भी होता है कि अगर वो मूवमेंट पे ही कट हुआ है तो नेक्स्ट शॉट भी मूवमेंट के बीच से ही शुरू हुआ हुआ है, वो स्टैटिक शॉट नहीं है। तो जब आपका शॉट मूवमेंट पे होगा और मूवमेंट में ही अगर आपने कट कर दिया और नेक्स्ट शॉट स्टैटिक है तो वो रूल के ख़िलाफ़ है, वो आपको देखने में भी आपको एक अजीब सा उसमें जर्क लगेगा, जंप लगेगा, और वो वैसे भी आपको इस तरह से प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए। तो ये टिप मैं आपको इसलिए भी दे रहा हूँ कि अगर आप जब अपना फिल्म कर रहे होते हैं तो आप थोड़ा सा ड्यूरेशन को भी जहन में रखें। मिसाल के तौर पे आपने सिर्फ एक डेढ़ मिनट या दो मिनट का एक न्यूज़ रिपोर्ट या एक पैकेज ही क्यों ना बनाना हो, तो उसमें अगर आप बहुत ही लंबा पैन या बहुत ही लंबा ड्यूरेशन का टिल्ट दे देंगे तो उस शॉट को उस स्ट्रक्चर के अंदर, उस एडिट के अंदर एडजस्ट करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। तो मे बी उसमें आपको पाँच सेकेंड, चार सेकेंड, छः सेकेंड मैक्सिमम का आपको पैन या टिल्ट देना चाहिए, ना कि आप उसको पंद्रह सेकेंड, बीस सेकेंड पर लेके जाएं, वो आपका उसके अंदर फिट इन नहीं होगा। इसके बाद जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स शॉट है उसमें बेसिकली कैमरे की मूवमेंट भी इन्वॉल्व है और साथ में लेंस की भी मूवमेंट इन्वॉल्व है। आपने अक्सर कभी देखा होगा फिल्म की रिकॉर्डिंग के वक्त आपको एक ट्रैक सा नज़र आएगा और उसके ऊपर कैमरा फिट हुआ हुआ होगा और आप उसको मूव कर रहे होंगे। अब उस ट्रैक मूवमेंट में बेसिकली आपका कैमरा भी फिजिकली मूव हो रहा है और साथ में आपको अपनी लेंस को भी मूव करना पड़ रहा है। अब आजकल आपको जिब की सूरत में भी ये नज़र आते हैं, या फिर मे बी आप, अब तो ड्रोन भी आ गए हैं, ड्रोन में भी आपके पास मूवमेंट और सारी चीज़ें होती हैं इस तरह से। तो आपके पास ये बेसिकली कॉम्प्लेक्स शॉट में मूवमेंट इन्वॉल्व हो जाती है जिसमें कैमरा आपका कहीं पर माउंट हुआ हुआ है या मे बी ट्रैक पर है और उसके बाद कैमरे की भी मूवमेंट है और साथ में लेंस की भी मूवमेंट।
फोर्थ मैं इसमें अगर बात करूं तो सब्जेक्ट भी इसमें ऐड है, सब्जेक्ट की मूवमेंट भी इसमें ऐड हो गई है। तो अब आप सोचें कि आपका सब्जेक्ट में भी आप कोई इवेंट कवर कर रहे हैं जिसमें जिसमें रेस है, रनिंग है, और अब पूरा लैप पूरा करना है और उसके बाद आपके पास कैमरे की पोजीशनिंग है। तो एक सब्जेक्ट जिसको आप फिल्म कर रहे हैं अब वो मूवमेंट में है। अब आपका जो शॉट टाइप है वो डिसाइड करता है कि आपने उसको फॉलो करना है या आपका कैमरा में भी स्टैटिक होगा, एक जगह पर माउंट होगा, एक जगह प्लेस होगा और उसके बाद आपका सब्जेक्ट मूव कर जाएगा। अगर आपने उसको फॉलो करना है तो आपको उसको फॉलो के साथ मूवमेंट भी अपने कैमरे की ऐड करनी है। तो आपका सब्जेक्ट भी मूवमेंट में आ गया, आपका कैमरा भी मूवमेंट में आ गया, और उसी हिसाब से आप उसमें अगर कोई पैन टिल्ट हो रहा है तो आपको वो पहले से उसको प्लान करना पड़ता है, ना कि आप मौके पे कंफ्यूज सा एक शॉट दें तो वो शॉट भी आपका सही नहीं होगा। तो ये थे हमारे कुछ complex shots. अगर मैं इसको क्विकली समराइज़ करूं तो complex शॉट में आपके पास पैन हो सकता है, आपके पास टिल्ट हो सकता है, आपके पास पैन और टिल्ट दोनों एक साथ हो सकते हैं, आपके पास लेंस मूवमेंट हो सकती है, आपके पास लेंस मूवमेंट और पैन का कम्बिनेशन हो सकता है, या आपके पास लेंस मूवमेंट और टिल्ट का कम्बिनेशन हो सकता है, सब्जेक्ट मूवमेंट हो सकती है, सब्जेक्ट मूवमेंट के साथ आपका कैमरा पैन भी हो सकता है और सब्जेक्ट मूवमेंट के साथ आपका कैमरा टिल्ट भी हो सकता है। तो ये सारे complex शॉट हैं, बड़ा स्मार्टली आपको इसको प्लान करना होता है और जब ये सही तरीके से एग्जीक्यूट हो जाए फिर आप इसको अपने एडिट में यूज़ करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कौन सा शॉट सही है, कौन सा शॉट नहीं है। अगर एक पैन पूरा नहीं हो सका, मे बी एक सब्जेक्ट को वो फॉलो कर रहा है और सब्जेक्ट आपका फ्रेम से पहले या बाद में आउट हो गया है, तो आपको पता चल जाएगा कि ये शॉट सही नहीं है। मे बी उसके बाद आपके कैमरा पर्सन ने एक और वेरिएशन शूट की हो, तो आपको इसलिए अपनी footage को प्रीव्यू करना भी ज़रूरी होता है। तो ये complex शॉट जो थे बेसिकली आपको अपने एडिट में कंबाइन होते हैं basic शॉट्स के साथ, तो तब जाके आपका एक सारी स्टोरी बनती है।